Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो गाइज आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे नो मर्सी के पीपीवी के धमाकेदार मैचेस के बारे में, उनके रिजल्ट्स के बारे में। तो आपसे लोगों के कल से ही मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि इस पर वीडियो ज़रूर बनाना, तो ये रही वो वीडियो। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें देखने को मिला किक ऑफ मैच। मुझे पता है आप में से कोई भी लोग इस मैच में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं होंगे, लेकिन रिजल्ट बताना जरूरी है। तो एलियास वर्सेस अपोलो क्रूज के बीच जो मैच हुआ था किक ऑफ, उसमें विनर रहे थे एलियास। इसके बाद हमें देखने को मिला एक बहुत ही अच्छा मैच, जहां पर इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए Jason Jordan versus the Miz के बीच एक अच्छा मैच देखने को मिला। तो उम्मीद से बेहतर रहा है मैच, जैसे मैंने सोचा था उससे तो काफ़ी अच्छा था और हमें दोनों ही रेसलर ने काफ़ी अच्छे मूव दिखाए रिंग में और बहुत ही फैंस को एंटरटेन किया। लेकिन फाइनली जैसे मैं पता था, मिस्ट और आस ने फिर से वही अपनी हरकतें की जो चीप हरकतें करता है, और उसकी वजह से यहाँ पर ये मैच हारना पड़ा जेसन जॉर्डन को। नहीं तो जेसन जॉर्डन का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा था रिंग में और ऐसा लग रहा था एक समय कि शायद वो ये मैच जीत जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और मिज ने सक्सेसफुली अपना टाइटल रिटेन कर लिया। इसके बाद हमें देखने को मिला Finn Balor versus Bray Wyatt के बीच एक शानदार मैच। तो मैच शुरू होने से पहले ही, रिंग बजने से पहले ही पीछे ब्रे वाइट ने फिन बैलर के ऊपर अटैक कर दिया और उन्हें काफ़ी बुरी तरीके से मारा और ऐसा लग रहा था कि शायद अब मैच नहीं होगा और फिन बैलर हमें जाते हुए देख रहे थे। लेकिन उसी समय ब्रे वाइट ने उन्हें चिढ़ाया और उन्हें डरपोक कहकर कहा और उतने में ही वहाँ फिन बैलर फिर वापस आया और मैच शुरू हो गया। उसके बाद हमें मैच देखने को मिला। मैच काफ़ी अच्छा था, दोनों ही रेसलर ने काफ़ी अच्छे मूव्स दिखाए, लेकिन अंत में यहाँ पर जीत फिन बैलर की हुई। उन्हें अपना फिनिशर देकर इस मैच को शानदार तरीके से जीत लिया। इसके बाद देखने को मिला टैग टीम एक्शन, जहां पर Sheamus and Cesaro versus Dean Ambrose और सेथ रॉलिंस के बीच टाइटल के लिए मैच था। तो मैच काफ़ी अच्छा था। यहां पर सेजारो के इस मैच में दांत भी टूट गए थे, तो काफ़ी फनी इंसिडेंट था हम लोगों के लिए, लेकिन काफ़ी पेन में होंगे सेजारो। तो मैच काफ़ी अच्छा था, सभी तरह के मूव्स हमें देखने को मिले, काफ़ी ऐसे मूव देखने को मिले जो किसी पीपीवी में ही हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन अंत में यहाँ पर जीत हुई Seth Rollins and Dean Ambrose की और उन्होंने सक्सेसफुली अपना टाइटल यहाँ पर बचा लिया। इसके बाद हमें देखने को मिला फैटल 5 वे वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए एक और शानदार मैच, जहां पर थी Nia Jax, Emma, Sasha Banks, Bayley and champion Alexa Bliss. तो मैच काफ़ी अच्छा था, लेकिन लास्ट में एलेक्सा ब्लिस ने डीडीटी देकर इस मैच को खत्म किया और सक्सेसफुली इस मैच में भी अपना टाइटल रिटेन कर लिया। इसके बाद हमें देखने को मिला ऐसा मैच जिसका फैंस काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे। मैच था John Cena versus Roman Reigns के बीच। तो मैच काफ़ी अच्छा था, हमें फिनिशर्स और सिग्नेचर्स की इस मैच में बौछार देखने को मिली। तो सबसे पहले रिंग पर दोनों रेसलर आते हैं और जॉन सीना एरेना से लीव करना चाहते हैं, पता नहीं किस सेंस के साथ। उसके बाद रोमन रेंस उन्हें फिर से रिंग पर लेकर आते हैं और दोनों ही रेसलर एक दूसरे रेसलर को स्टील स्टेप्स पर फेंकते हैं। फिर जॉन सीना अपना signature move 5 knuckle shuffle perform करना चाहते हैं, लेकिन वो काउंटर कर देते हैं रोमन रेंस एक समोअन ड्रॉप के रूप में। इसके बाद जॉन सीना अपना फिनिशर देने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन रोमन रेंस उसे किकआउट कर देते हैं। इसके बाद जॉन सीना आते हैं टॉप रोप पर लेग ड्रॉप के लिए, लेकिन वो काउंटर हो जाता है एक ज़बरदस्त पावर बॉम्ब में। और उसके बाद रोमन रेंस सुपरमैन पंच लगाते हैं और उन्हें पिन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जॉन सीना भी वहाँ पर किकआउट कर देते हैं। इसके बाद रोमन रेंस स्पीयर देने की कोशिश करते हैं और बहुत ही बुरी तरह से क्रैश हो जाते हैं कॉर्नर में। इसके बाद जॉन सीना अपना सुपर ए देने में भी कामयाब हो जाते हैं, लेकिन इसके बाद भी रोमन रेंस हार नहीं मानते और वो किक आउट कर देते हैं। इसके बाद जॉन सीना जाते हैं बाहर और अनाउंस टेबल पर रोमन रेंस को कोई अपना मूव देने की कोशिश करते हैं। सीना कोशिश करते हैं अनाउंस टेबल पर रोमन रेंस को अपना फिनिशर देने की, लेकिन यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से काउंटर कर देते हैं रोमन रेंस और उन्हें स्पीयर दे देते हैं अनाउंस टेबल के ऊपर। इसके बाद वो उन्हें जाते हैं रिंग के अंदर और पिन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जॉन सीना किक आउट कर देते हैं। इसके बाद फिर से सीना अपना फिनिशर लगा देते हैं और यहाँ पर रोमन रेंस फिर से उसे किक आउट करने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन फाइनली यहाँ पर एक सुपरमैन पंच और स्पीयर के साथ रोमन रेंस इस बड़े मैच को अपने नाम कर लेते हैं। इसके बाद मैच देखने को मिलता है क्रूजरवेट चैंपियनशिप के लिए और जो किसी ने सोचा नहीं था वही हो गया। यहाँ पर नेविल हार गए अपना क्रूजरवेट चैंपियनशिप, वो भी एंजो अमोरे से। तो मैच में ज़्यादा दम नहीं दिखाया एंजो अमोरे ने, उन्होंने एक लो ब्लो मारा जब रेफरी का ध्यान नहीं था मैच के ऊपर और उसके बाद वो नेविल को पिन करके नए क्रूजरवेट चैंपियन बन गए। इसके बाद आता है नो मर्सी का main event, Brock Lesnar Braun Strowman के बीच एक मैच। तो मैच शुरू होते ही यहाँ पर ब्राउन स्ट्रोमैन भारी पड़ने लग जाता है और चोक स्लैम दे देते हैं। इसके बाद पावर स्लैम देने के साथ ही वो लेसनर को पिन करते हैं, लेकिन यहाँ पर ब्रॉक लेसनर इसे किक आउट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर ब्रॉक लेसनर F5 देने की कोशिश करते हैं, लेकिन ब्राउन स्ट्रोमैन बहुत भारी हैं, इस वजह से वो F5 नहीं दे पाते। और उसके कुछ देर बाद यहाँ पर ब्रॉक लेसनर सक्सेस हो जाते हैं सुप्लेक्स देने में, लेकिन एक दो सुप्लेक्स खाने के बाद तो ब्राउन स्ट्रोमैन खड़े हो ही जाते हैं, लेकिन जब ज़्यादा सुप्लेक्स पड़ जाते हैं तो वो खड़े नहीं हो पाते। और फिर ब्रॉक लेसनर कोशिश करते हैं F5 की, लेकिन वो काउंटर हो जाता है एक पावर स्लैम में। और इसके बाद किसी तरह F5 दे देते हैं एक ब्रॉक लेसनर ब्राउन स्ट्रोमैन को और इस मैच को अपने नाम कर लेते हैं। तो गाइस ये थे सारे रिजल्ट नो मर्सी के मैच की। काफ़ी जल्दी मैंने अपडेट कर दी सुबह ही, क्योंकि आप लोगों की बहुत डिमांड थी। तो इस वीडियो को लाइक तो जरूर करना है, इसके अलावा कमेंट में बताना कि क्या आप सेटिस्फाइड है इस नो मर्सी से, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ उस बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दिए ताकि आपको ऐसी WWE की हिंदी अपडेट्स मिलती रहे जो बातें आप जानना चाहते हैं। So see you guys in my next video.